हेलो गाइस, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल Anime Senpai पर। और आज मैं आपके लिए Jujutsu Kaisen के सीजन वन के एपिसोड 11 को हिंदी में एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए इस एपिसोड के Explanation को शुरू करते हैं। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में माहितो कहता है कि बस इतना ही था फर्स्ट ग्रेड सॉर्सरर, तुमने बहुत अच्छा किया, लेकिन अब तुम अपनी लिमिट्स पर हो। तभी नानामी अपनी घड़ी को देखता है और उस पर छह बज चुके होते हैं। फिर वो अपनी टाई को खोलते हुए कहता है बदकिस्मती से, और माहितो मन में कहता है ये क्या है, उसकी कर्स एनर्जी बढ़ गई है। फिर नानामी आगे कहता है अब मुझे ओवर टाइम करना पड़ेगा, और उसे सुनकर माहितो मन में कहता है क्या कहा ओवर टाइम, ये एक टाइम बेस्ड पैक्ट है। वो अब तक अपनी कर्स एनर्जी को लिमिटेड रख रहा था, सच में मजेदार है। फिर वो नीचे आता है और नानामी कहता है मेरी टेक्निक टारगेट को एक लाइन के साथ डिवाइड कर देती है और ये सात तीन के रेशियो पर जबरदस्ती एक वीक पॉइंट बनाती है और इन लाइंस को उनकी पूरी बॉडी को मापने की जरूरत नहीं है। मैं खुद डिसाइड कर सकता हूँ कि मुझे कौन से पार्ट को डिवाइड करना है, जैसे कि सर, पैर, बाइसेप्स और फोर आर्म्स। और ये टेक्निक निर्जीव चीजों पर भी काम करती है। और माहितो कहता है तुम अपनी टेक्निक बता रहे हो तो मतलब इस बार तुम सीरियस हो। फिर नानामी उस पर अटैक करते हुए मन में कहता है मेरे पास इस स्पिरिट को खत्म करने के दो रास्ते हैं। पहला, मैं इसे तब तक डैमेज देता रहूंगा जब तक उसकी कर्स एनर्जी खत्म नहीं हो जाती, लेकिन ये काम बहुत ही मुश्किल होगा। तो फिर दूसरा है उसे एक ही हमले में खत्म करना। इसके बाद वो घूमकर एक दीवार पर पंच मारकर कहता है रेशियो टेक्निक कोलैप्स। और माहितो मन में कहता है क्या ताकत है, ये एक एक्सपेंडेड टेक्निक है जो कि टारगेट को तबाह करने के लिए उस पर कर्स एनर्जी फेंकती है। ये एक वाइड रेंज अटैक है जो कि उसे भी रिस्क में डालता है और शायद अब मुझे इससे बचना चाहिए। लेकिन तभी नानामी उसकी एक टांग को काट देता है जिससे वो नीचे गिर जाता है। और नानामी कहता है अब मैं चलता हूँ, तुम्हें भी उस टांग को जल्दी से हील कर लेना चाहिए। अगर हम दोनों बचने में कामयाब रहे तो फिर से मुलाकात होगी। और माहितो अभी तक कंफ्यूज सा होता है, तभी वह पत्थर उसके ऊपर आकर गिर जाते हैं। और इधर यूजी इचिजी को फोन लगा रहा होता है लेकिन वो उसे नहीं उठाता। और यूजी कहता है क्या मुझे खुद ही उसे सवाल पूछने चाहिए। फिर वह मन में कहता है क्या मैं सीधा ही उससे पूछूं, और वैसे मैं उसे जुजुत्सु टेक के बारे में कितना बता सकता हूँ। तभी यूजी का फोन ऑटोमेटिकली कट हो जाता है और हम देखते हैं कि इचिजी अभी तक उस दूसरी कर्स को पकड़ने में लगा हुआ होता है। और इधर जुनपे यूजी की यूनिफॉर्म के बटन को देखता है तो उसे माहितो की बात याद आती है जो कि उससे कहता है अगर तुम किसी ऐसे स्टूडेंट से मिलो जिसने कि इस बटन वाली यूनिफॉर्म पहनी है तो तुम्हें उसके साथ दोस्ताना बर्ताव करना है क्योंकि वो एक जुजुत्सु सॉर्सरर होगा। फिर जुनपे मन में कहता है लेकिन जुजुत्सु सॉर्सरर तो माहितो के दुश्मन है ना। तभी यूजी कहता है भूल जाओ उसे, मैं पूछने वाला हूँ। फिर वो जुनपे से पूछता है उस दिन तुम जिस थिएटर में गए थे वहाँ पर तीन लोग मारे गए थे, क्या तुमने वहाँ पर कुछ अजीब सा देखा था? मेरा मतलब इसके जैसा कुछ। तो जुनपे कहता है नहीं मैंने नहीं देखा।
और वैसे ये चीजें मुझे बस एक दो दिन पहले ही दिखनी शुरू हुई हैं। फिर यूजी कहता है ठीक है, और अब मेरे पास तुम्हारे लिए कोई भी सवाल नहीं है। तो जुनपे चौंक कर पूछता है क्या बस इतना ही? फिर यूजी उसके पास आकर कहता है हाँ बस इतना ही, लेकिन क्या तुम मेरे बॉस जैसे इंसान के यहाँ आने तक रुक सकते हो? तो जुनपे कहता है हाँ जरूर। तो यूजी बैठकर thanks कहता है और फिर वो उससे पूछता है तुम उस थिएटर में क्या देखने गए थे? तो जुनपे कहता है वो एक पुरानी मूवी की स्क्रीनिंग थी, तो शायद तुम उसके बारे में नहीं जानते होगे। तो यूजी कहता है कोई बात नहीं, बताओ तो सही। फिर जुनपे कहता है ह्यूमन अर्थवॉर्म थ्री। तो यूजी कहता है वो तो बहुत ही बोरिंग थी और मैंने उसे देखते वक्त बहुत ही मार खाई थी। तो जुनपे कहता है क्या कहा, मार खाई थी, लेकिन वो सच में बहुत ही बोरिंग थी, पर दूसरी, तभी यूजी कहता है पर दूसरी बहुत ही अच्छी थी। तो जुनपे भी खुश होकर कहता है हाँ बिल्कुल सही कहा। और इधर ब्रिज से गेटो उन दोनों को देखकर बिंगो कहता है। इधर जुनपे उसे उस मूवी के बारे में समझा रहा होता है और फिर वो उससे पूछता है इतादोरी तो क्या तुम्हें भी मूवीज पसंद है? तो यूजी कहता है असल में पिछले कुछ वक्त से मैं बहुत सारी मूवीज को देख रहा हूँ, लेकिन मैं उन्हें थिएटर में नहीं देखता। तो जुनपे कहता है पर बढ़िया मूवीज को देखने का असली मजा तो थिएटर में ही आता है। फिर यूजी कहता है मुझे तो याद भी नहीं है कि मैंने आखिरी बार कोई मूवी थिएटर में कब देखी थी, और क्या अगली बार तुम मुझे अपने साथ ले चलोगे? जिसे सुनकर जुनपे भी शौक सा हो जाता है और यूजी अपने फोन को निकाल कर कहता है क्या मेरा नंबर चाहिए? जिससे जुनपे भी कंफ्यूज सा हो जाता है। और तभी वहाँ पर उसकी माँ आकर उसको आवाज मारती है और यूजी को देखकर पूछती है क्या ये तुम्हारा नया दोस्त है? तो जुनपे कहता है हम अभी अभी ही मिले हैं। तभी यूजी कहता है भले ही हम अभी अभी मिले हैं, लेकिन मुझे लगता है कि हम अच्छे दोस्त बनेंगे। तो वो कहती है मैं भी यही उम्मीद करती हूँ। तभी जुनपे कहता है मॉम मैंने आपको स्मोकिंग छोड़ने को कहा था। तो वो कहती है ओ मुझे माफ करना, मैंने तुम्हारे सामने स्मोकिंग ना करने का वादा किया था। फिर वो उसके पास आकर पूछती है और तुम्हारे इस दोस्त का क्या नाम है? तो यूजी कहता है मेरा नाम इतादोरी यूजी है और वैसे ये ग्रीन अनियंस आप पर सूट नहीं करते। फिर वो कहती है तो तुमने नोटिस कर ही लिया और मैं एक ऐसी औरत बनने का सोच रही हूँ जिसे स्प्रिंग अनियन के साथ ना जाना पड़े। और ये सुनकर जुनपे कहता है आखिर ये आप कैसी बातें कर रही हैं? तभी वो कहती है ओ हाँ यूजी हमारे साथ डिनर करना चाहोगे? तो जुनपे कहता है मॉम आप उसे परेशान कर रही हैं। तो वो कहती है क्या कहा, क्या मेरा खाना परेशान करता है? पर तभी यूजी के खाली पेट से आवाज आने लग जाती है। फिर हम लोग गेटो को उसी गटर में देखते हैं और तभी माहितो उस मलबे में से बाहर आकर कहता है जैसा मैंने सोचा था वो सॉर्सरर तो सच में बेवकूफ है। और गेटो कहता है तुम दोनों ने तो कुछ ज्यादा ही कर दिया। तो माहितो कहता है ओ गेटो वो तो एक दिलचस्प इंसान था, मुझे उससे बहुत कुछ सीखने को मिला। तो गेटो पूछता है क्या सच में? तो माहितो कहता है हाँ, अगर मैं पूरी तरह से दब भी जाऊं तो भी अगर मैं अपने आत्मा के शेप को मेंटेन रखूं तो फिर मैं मर नहीं सकता।
और मेरी कर्स एनर्जी मेरी इच्छा के मुताबिक कंट्रोल हो सकती है और ऐसा लगता है कि मैं अपनी आत्मा को बिना किसी रिस्क के किसी भी तरह बदल सकता हूँ और अगली बार मैं बिल्कुल भी हारने नहीं वाला और मैं कुछ नई चीजें भी ट्राई करूंगा। और गैटो मुझे कुछ कपड़े देना। तो गैटो कहता है मैं नहीं देने वाला। और वो सॉर्सरर कहाँ है? तो माहितो कहता है पता नहीं, उसने कहा कि वो जा रहा है लेकिन वो इस मलबे के नीचे भी दफन हो सकता है। और इधर इचिजी कहता है क्या कहा तुम जोशिनो जुनपे के घर में हो? तो यूजी कहता है चिंता करने की जरूरत नहीं है, यहाँ सब ठीक है। तो इचिजी कहता है मैं भी वहाँ पर आ रहा हूँ और अगर तुम्हें कुछ भी अजीब लगे तो जल्दी से वहाँ से भाग जाना। तभी यूजी कहता है ठीक है और अब मुझे डिनर करने जाना है तो बाय। फिर इचिजी फोन रखकर यूजी की ओर जाने लगता है, पर तभी उसे नानामी का फोन आता है और इचिजी उसे उठाकर कहता है हेलो और मुझे माफ करना, जिससे नानामी को कुछ भी समझ में नहीं आता। फिर वो इचिजी से कहता है मैंने तुम्हें अपनी लोकेशन भेजी है, मुझे जल्दी से लेने आओ, मुझे जुजुत्सु टेक वापस जाकर येरी से इलाज करवाना है। तो इचिजी कहता है क्या कहा इलाज? तो नानामी कहता है चिंता मत करो, कोई जानलेवा चोट नहीं है। तो इचिजी कहता है शुक्र है और मैं इतातोरी को लेकर आपके पास जल्दी से आता हूँ। तो नानामी कहता है क्या वो तुम्हारे साथ नहीं है? जिसे सुनकर इचिजी मन में कहता है मैं सच में कितना बड़ा बेवकूफ हूँ। फिर नानामी फोन रखकर मन में कहता है वो कर्स स्पिरिट बस एक बच्चा है और ऐसा लगता है कि वो कुछ वक्त पहले ही वजूद में आया है, वो खुद के विकास के बस मजे ले रहा है। गोजो जिस स्पेशल ग्रेड कर्स स्पिरिट से लड़ा था वो डोमेन एक्सपेंशन करने में माहिर था, अगर वो जिंदा बच गया होगा तो उसे उस लेवल तक पहुंचने में वक्त नहीं लगेगा। और तो और उसने हमारी उम्मीद से ज्यादा इंसानों को मारा है, अगर हमने उसे जल्दी खत्म नहीं किया तो बहुत देर हो जाएगी। फिर हम देखते हैं कि यूजी डिनर में उन दोनों को जोक सुना रहा होता है जिससे वो दोनों हंस रहे होते हैं और जुनपे को बहुत समय बाद हंसता देखकर उसकी मॉम भी खुश हो जाती है। फिर हम उसे सोते हुए देखते हैं और जुनपे उसके ऊपर ब्लैंकेट देता है और यूजी कहता है तुम्हारी मॉम सच में बहुत ही अच्छी है। तो जुनपे सर हिला देता है और वो वो वक्त याद करता है जब वो अपनी मॉम से कहता है कि मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, तो वो उस पर गुस्सा होने की जगह कहती है कोई बात नहीं, अगर तुम्हें नहीं जाना तो मत जाओ। फिर प्रेजेंट टाइम में जुनपे यूजी से पूछता है तुम्हारी मॉम कैसी थी? तो यूजी कहता है मैं उनसे कभी नहीं मिला और मुझे मेरे डैड के कुछ धुंधली यादें याद हैं, पर मेरे ग्रैंडपा ही मेरे सब कुछ थे। जिसे सुनकर जुनपे भी चौंक सा जाता है। फिर यूजी को इचिजी का फोन आता है और वो उससे कहता है सॉरी हम अभी मूवी देखने वाले हैं तो मैं दो घंटे बाद आऊंगा, और ये कहकर वो फोन कट कर देता है। फिर जुनपे उससे कहता है तुम एक जुजुत्सु सॉर्सरर हो है ना? तो यूजी कहता है हाँ। फिर वो मन में कहता है क्या मुझे ये कहना भी चाहिए था? फिर जुनपे पूछता है क्या तुमने कभी किसी इंसान को मारा है? तो यूजी नहीं कहता है। फिर जुनपे कहता है पर तुम्हें किसी ना किसी दिन बुरे सॉर्सरर से तो लड़ना ही पड़ेगा ना, तो तब तुम क्या करोगे? तो यूजी कहता है मैं फिर भी उन्हें नहीं मारना चाहूंगा।
तो जुनपे पूछता है लेकिन क्यों, वो तो बुरे लोग हैं ना। फिर यूजी कहता है ये ऐसा है कि अगर मैंने किसी को मार दिया तो मेरी जिंदगी में लोगों को मारने का ऑप्शन आ जाएगा और अगर ऐसा हुआ तो मेरे लिए जिंदगी की अहमियत खत्म हो जाएगी और शायद मैं अपने करीबी लोगों जिनकी मैं परवाह करता हूँ उनकी अहमियत भी भूल जाऊं और इस चीज से मुझे डर लगता है। जिसे सुनकर जुनपे भी उदास सा हो जाता है। फिर रात में जुनपे बेड पर पड़ा मन में कहता है इंसानों में दिल नहीं होता, इस आइडिया ने मुझे बचाया था और इसने मुझे ताकत दी थी, लेकिन अगर किसी को मारने से मेरी खुद की आत्मा दूषित होती है तो फिर मैं ऐसा नहीं कर सकता। फिर हम लोग जुनपे की मॉम को देखते हैं और वो उठकर कहती है अरे नहीं मैं तो सो गई थी और क्या यूजी घर चला गया और काफी लेट हो गया है, मुझे सफाई करनी चाहिए। पर तभी उसकी नजर नीचे पड़ती है और वो कहती है ये क्या है, और हम वहाँ पर सुकुना की फिंगर को देखते हैं और उसकी वजह से उसके पीछे कर्स आ चुकी होती है। फिर इचिजी कहता है सातो जाकुरा हाई स्कूल की घटना के बाद हमें योशिनो नागी जो कि जुनपे की मॉम थी उसकी लाश उसके घर पर मिली और वहाँ पर सुकुना के बाएं हाथ की छोटी उंगली भी थी। हमें यकीन है कि उस पर उन कर्स स्पिरिट्स ने अटैक किया होगा जिन्हें उस फिंगर ने अपनी ओर खींचा होगा। उसकी बॉडी नीचे से खा ली गई थी लेकिन वहाँ पर एक भी खून का निशान नहीं मिला। उसकी बॉडी उसके बेडरूम में मिली और ब्लैंकेट को उठाते ही हमने देखा कि उसके नीचे आइस बैग्स पड़े थे। फिर हम यूजी और नानामी को देखते हैं और यूजी पूछता है क्या आप ये कह रहे हैं कि मैं बस आपके रास्ते में आऊंगा लेकिन आप भी जख्मी हो तो इसलिए अगली बार मुझे भी अपने साथ ले चलना। तो नानामी कहता है तुम नहीं चल सकते, जैसा कि तुम्हें पता है कि वो कर्स स्पिरिट ट्रांसफिगर्ड इंसानों का इस्तेमाल करता है और कुछ लोगों को तो बिल्कुल भी बचाया नहीं जा सकता और अगर तुमने इस काम को जारी रखा तो एक वक्त आएगा जब तुम्हें किसी को मारना ही पड़ेगा। जिसे सुनकर यूजी को भी एक शौक सा लगता है। फिर नानामी कहता है प्लीज इसे समझने की कोशिश करो, बच्चा होना कोई बुरी बात नहीं है और मैं चाहता हूँ कि तुम योशिनो जुनपे पर ही नजर रखते रहो। फिर हम जुनपे को देखते हैं और वो कहता है मेरे पास खुद के काले कपड़े नहीं थे इसलिए मैंने अपनी मॉम की अलमीरा को खोली और जो मुझे सबसे पहले दिखा मैंने उसे ही उठा लिया। सुबह की हवा की महक और स्कूल जाने वाला रास्ता सब जाने पहचाने लग रहे थे, लेकिन आज फिर हम पास का सीन देखते हैं और माहितो जुनपे से कहता है ये सुकोना नाम की कर्स्ड ऑब्जेक्ट है जो कि दूसरे कर्सेस को अपनी ओर बुलाता है और जुनपे डरा हुआ कहता है लेकिन इस जैसी चीज मेरे घर में क्या कर रही है। फिर माहितो कहता है दुनिया में बहुत से कर्स यूजर्स हैं जो कि दूसरे लोगों को कर्स कर कर पैसा कमाते हैं, ये जरूर उन्हीं में से किसी का काम होगा। पैसे और कनेक्शंस के साथ किसी को भी आसानी से मौत का कर्ज दिया जा सकता है। क्या तुम्हारी याद में कोई ऐसा इंसान है जिसे तुमसे या तुम्हारी मॉम से नफरत हो या शायद कोई पैसे और खाली वक्त वाला बुरा इंसान। फिर हम लोग जुनपे के स्कूल में एक फंक्शन देखते हैं जहां पर इतोऊ को बेस्ट ऐसे कंपटीशन के लिए मेडल मिलता है। फिर वो वापस आकर खड़ा हो जाता है और अपने साथ खड़े लड़के से कहता है आखिर तुम सोच क्या रहे थे, मैंने तो तुम्हें जो हो सके लिखने को कहा था, लेकिन तुमने तो मुझे प्राइज ही जितवा दिया, और क्या तुम मरना चाहते हो? तो वो लड़का उसे सॉरी बोलता है। और इधर एक लड़की बाहर की ओर देखकर कहती है आखिर वो क्या है। और इधर स्कूल की छत पर हम गेटो और माहितो को देखते हैं और माहितो कहता है emerge from darkness, blacker than darkness, purify which is impure, जिसके साथ स्कूल के ऊपर एक वेल बन जाता है। और गेटो कहता है शुक्रिया माहितो, क्योंकि मैं यहाँ पर अपने निशान पीछे नहीं छोड़ना चाहता था। और वैसे इस वेल के क्या इफेक्ट्स हैं? तो माहितो कहता है कोई भी अंदर नहीं आ सकता, लेकिन जो अंदर हैं वो बाहर जा सकते हैं, पर ये सिर्फ कम कर्स एनर्जी वाले इंसानों के लिए ही है। फिर गेटो कहता है ये एक अनजान वेल है, विंडोज इसकी तुरंत रिपोर्ट करेंगे और मुझे उम्मीद है कि यहाँ पर सब कुछ तुम्हारे प्लान के मुताबिक ही होगा। तो माहितो कहता है मुझे लगता है सब वैसे ही होगा, ये प्लान तभी शुरू हो गया था जिस समय जुनपे सुकोना के वेसल से मिला था। मैं उन दोनों को आपस में लड़वाऊंगा और फिर इतादोरी यूजी को एक पैट के लिए मजबूर करूंगा जिससे सुकोना को फायदा होगा। फिर गेटो कहता है काश जोगो भी तुम्हारे जितना ही समझदार होता। तो माहितो कहता है लेकिन वो जितना ईमानदार और सीधा है वो चीज भी क्यूट लगती है, और क्या तुम्हें इससे कोई प्रॉब्लम तो नहीं, क्योंकि वो फिंगर एक बहुत ही कीमती चीज थी। तो गेटो कहता है कोई बात नहीं, डिटेंशन सेंटर वाली फिंगर इतादोरी यूजी ने उसी वक्त खा ली थी, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हमने जो फिंगर योशिनो जुनपे के घर पर छोड़ी है उसे जुजुत्सु टेक अपने साथ ले जाएं। तो माहितो कहता है क्या एक और चाल है? तो गेटो कहता है हाँ कह सकते हो। तो ठीक है मैं चलता हूँ। फिर माहितो बैठकर कहता है काश तुम भी रुक कर उन बेवकूफ बच्चों को मरते हुए देख सकते। इसके बाद हम देखते हैं कि सभी बच्चे बेहोश हो चुके होते हैं और सोतामुरा उन सभी को उठाने की कोशिश कर रहा होता है। तभी जुनपे वहां पर आकर कहता है वो लोग मरे नहीं हैं। और सोतामुरा कहता है योशिनो क्या तुम्हें पता है कि यहाँ पर क्या हो रहा है? तो जुनपे कहता है सेंसे जरा इसे देखिए और जरा याद कीजिए जो कुछ के अभी तक हुआ है और जो अभी होने वाला है। फिर वो इतोऊ के सामने आता है और पूछता है मेरे पास तुम्हारे लिए एक सवाल है, क्या तुमने वो चीज मेरे घर पर रखी थी? तो इतोऊ कहता है आखिर तुम ये क्या? पर तभी उसे एक डंग लगता है और जब वो अपने हाथ को देखता है तो उसके हाथ में जहर फैलने लग जाता है। और इतोऊ पूछता है आखिर ये क्या है और तुम ये क्या कर रहे हो? तो जुनपे उसे एक पंच मारता है और कहता है क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम कोई सवाल पूछने की पोजीशन में हो भी? तुम जो भी कहो लेकिन तुम मरने वाले हो, मेरे पास तुम्हारे झूठ को पकड़ने का कोई भी रास्ता नहीं है, पर तुमने पहले ही इतना कुछ किया है जिसके लिए मौत की सजा भी कम है। फिर वो उसे ऊपर उठाकर कहता है कम से कम अपने आखिरी पलों में जरा सा ईमान तो दिखाओ। तो इटोऊ कहता है मुझे माफ कर देना। फिर जुनपे कहता है और तभी इटोऊ रोने लग जाता है और जुनपे कहता है तो क्या?
पर तभी यूजी वहां पर आ जाता है और वो ये सब कुछ देखकर कहता है, आखिर ये तुम क्या कर रहे हो जुनपे? तो जुनपे कहता है, इससे दूर रहो जुजुत्सु सॉर्सरर। और इसी के साथ ये एपिसोड एंड हो जाता है। तो गाइस मैं होप करता हूँ कि आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दें और नीचे एक कमेंट भी जरूर कर दें। नेक्स्ट एपिसोड की वीडियो कल आ जाएगी, तो अगर आप उसे मिस नहीं करना चाहते तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं एक और नई एक्सप्लेनेशन वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।